तो दोस्तो Xiaomi ने ग्लोबली लाँज कर दिया है Redmi Note 6 Pro और इस वीडियो में हम बात करेंगे Redmi Note 6 Pro के स्पेसिफिकेसन, इंडियन रिलीज और प्राइस के बारे में तो वीडियो पसंद आते इस वीडियो को लाइक कर दो और चैनलो को सबस्क्राइब कर लो, with that being said, let's get started. दोस्तो Redmi Note 5 Pro के मुकाबले Redmi Note 6 Pro को ही रियल अब्डेट नहीं है, Redmi Note 5 Pro की तरह ही Redmi Note 6 Pro में भी Snapdragon 636 प्रोसेसर, 4000 mAh की बैटरी और 12 प्लस 5 मेगा पिक्सल का डूल रियर कैमरा देखने को मिलता है, डिफरेंस है तो सिर्फ Redmi Note 6 Pro नौच डिस्प्ले और 20 प्लस 2 मेगा पिक्सल के सेल नौच डिस्प्ले दी गई है, इसके अलावा दोनों स्मार्टफोन बिल्कुल एक समान है, Redmi Note 6 Pro 6.26 इंच के फुल एजडी प्लस नौच वाले डिस्प्ले के साथ आता है, जिसमें बोरिला ग्लास का प्रोटेक्शन भी डिया गया है, Note 6 Pro, Dual 4G सपोर्ट, IR ब्लास्टर और स एक्ष्ट्रा कैमरा सिर्फ डेप्ट सिंसिंग में काम आएगा, प्राइस की बात करें तो Redmi Note 6 Pro की भी प्राइस 14,999 रुपए हो सकती है, प्राइस की स्मार्टफोन में ना तो कोई अप्रेडर प्रोसेसर मिलता है, और ना ही कोई एक्ष्रा फीचर्स, तो प्राइस बढ़ा साउमी का कोई भी अच्छा स्मार्टफोन अभी मार्केट में अवेलेवल नहीं है, और मार्केट में कॉम्पेटिशन भी काफी बढ़ चुकी है, ऐसे में Note 6 Pro का 3GB RAM वेरियंट इस प्राइस रेंज में काफी सही होगा, अब बात करते हैं इंडियन रिलीस डेट की, तो आदे चांसे से कि Note 6 Pro 20 नवंबर को इंडिया में लांच हो जाएगी, उमीद करते हम वीडियो पसंद आपको, प्लीज वीडियो लाइक कर दे, सेर कर दे चैनल, सब्सक्राइब करना मत बूले, मैं मिलूँगा नेक्स्ट चुडियो में